ते दुख का और एक फुशी का तो भाति ने यह तूãy को आशु मतलब खुशी का अशुन ने खुशी का हसी देखना है हमको फीडिक फूचे देखना है कि जैसे ही हाई से कंडी का रिजल को चित के गया काफी शेहरे हैं जिद्में खुशी देखी जा यहह हैं और खुसी इस वज़े से देखी जा रहे है कि जो साल भर का उनका मेहनत रहा है उसका फ़ल आज देखने को मिला है और एसे ही एक युवख है मेरे साथ उपष्थिक जो यह दुकान है उनके परिवार के साथ ही वो यह दुकान चलाते है सब्जी की और काफी मेहनत के बाद जो उनका रिजल्ट रहा है काफी शंतोज जनक रहा है काफी सभी बहतर रीजल्ट रहा है और 92 फर्सेंट जो है मार्क कि उस पाने में सफलता हसिल की है और सुसांत देवनाथ है इस शात्र का नाम और में सीधर उनके पर जाऊँगा और सबसे पहले तो उनको मैं बदाई देना चाऊँगा बोध बदाई आपको तो सांदर आपने जो पढ़ाई की है कहां से शुरुवारा है कि हम तहुर्ण फेले घर से पढ़ाई कर्थ थे उसके बाद पापा नहीं को आधी में भोज दिया आधी में पर यह मेरा होस्टिल से पढ़ाई किया जब परिख्शा अपने दिया था उस समय क्या उमीद कर रहे थे और जो रिजल्ट है इससे कितना संतुष्ट मतलब हमको उमीद ऐसा था कि हम मेरा जो मेट्रिक का रिजल्ट था उससे एट-लिस्ट वान परसें इंक्रीज होई ही मेरी मेट्रिक में मेरा 87.16 था तो हमको मतलब एक रूटीन था मतलब हम सुबह को कभी कभी 栖 कभी पाच बज Juice तो हम सेवंट से टारी के पहले तक आप टादी है उसके बात सेवं से मेरा क्लास होता था 3 15 तो 3 15 के बाद हम आके ठोड़ा खाना खा के रेस्ट करके उसके बाद पाच बज़े से फिर स्टाडी नो नॉर्मली उता ही था और एकजाम के टाइम में 12 बज़े के बाद भी कभी एक बज़े जेगा वही दो बज़े करें ने कम आपकर में अकल मेडिकल कभी एंटरेंस दे रहा है उसका रिजल नहीं दिया है अभी कौन सा कोलेज मिलेगा हुए पर जो और जो चात्र चात्र है जो बच्चे है उनको आप क्या मेसेज देना चाहेंगे सीख्षा के लिए एक विसेश घर की हो सकता दी आप जैसे बच्चे साबीत कर देते ह और में जिस तरह माबाप मेहनत करके आपको पढ़ाते हैं आप उनके सपनों को पूरा करने में कोई भी कसर नहीं चोड़ते तो कहना कह जाएंगे जो बच्चे है आज तो मैं यही कहना चाहूंगा जो मतलब थोड़ा मिडिल क्लास फैमिली से बिलॉंग करते हैं उन बच्चों को मतलब अपने अपने रिजल से ही माबाप को खुशी करना पड़ेगा अभी दूसरा तो कुछ करने ही सकते हैं हम लोग अभी तो ज्यादा काम करके भी हर ब्यक्ति के पीछे एक ब्यक्ति का हाथ होता है और जो सीख्चक है उनके भूमिका काफी बड़ी रहती है जो चात्र-चात्र के भविश्य के लिए तो अपने सीख्चकों को क्या कहना चाहेंगे हमरे चैनल के जरी पहले तो सबसे बड़ा कंट्यूशन मेरा ममी पापा क मेरा एडुकेशन में मेरा स्टडी जो रिलेटड जो भी उसके बाद मेरा टीचर्स जो भी है अभी हम इसकूल लाइफ में पता हैं द्यूश ऐसा भी होते हैं लेकिन अभी जो हम कॉलेज में पर आभी 2 साल 1st year 2nd year अभी जो हम उनको टीचर्स मिला और टीचर्स का सब्सक्राइब करने पर जाए उसके लिए तो क्या कहेंगे आपका बच्चा जो आज सफल हुआ है ओभी 92 परसें लेकर कितने संतुष्ट है सब्सक्राइब करने माका भाए लुकान है हम तो गुटे दिन बो शोबे चब़े जाज दुगान में रात को जाते हैं लेकर नुगा पढ़ाई के लिए हमारा मा, 70 पड़ता है, नहीं पड़ता है, उठाना, बठाना, खाना, सब देखते थे, हम लोग दोनों, हजबेंड वाइप, दोनों दुकाने करता है, इसका पाज उसको जो हम लोग है सेगंडी में दिया, हमको आड़ी कोलेज में पढ़ाना का हमारा खमाता नहीं जा है, लेकिन जोब दिया तो उसका मा का लिए थोड़ा पान का दुकान खुल दिया उनसे भी थोड़ा मदद मिले तो उसी से उसका जो हम लोग खाटनी करता है उसका जो रिजाल दिया हम लोग खुशे आपके पास प्याओंगा क्या कहेंगे कि अब खुद मैनत करती है इस तरह का तुकान जला थी है मैनत का फल कितना आपका बच्चे लगए अपको लगए कि आपैंद इतना मञें अफिर से कभी बात नहीं करया है समेडिय से कभी बात नहीं केसे मज़ würde अमस्ट दो तरग हो तो एक दुख का और खुषी का और यह आशु का अशु का तो बात ही नहीं यह तो खुषी का यह एका एसले मतलब कुसी का आशु नहीं कुसी का हसी देख तरह करेंगा जैदी कुई जागा में लोटक जाते हैं सवरकार जैसे आमको थोड़ा मोदत करें तरकर से में उम्मीद करूँगा जैसा कोई लाइफ में टाइम रहा है क्या कि इसका एडमिशन करना है या किताब लेना है और आपको काफी तकलीफ उस टाइम हुआ हो फिर भी आप लोग ने मेनेश करके जैसे हमना भाई बंदू लोग जो है फ्रेंट लोग है वो अभी भी कर रहा है और आगे भी करेंगा है वी उम्मीद है कि आपका भी आख में एक खुशी का सब्सक्राइब है और किस तरह का जो खुशी देखा जा रहा है और खुशी का आसु न और फिलाल मेलों का बिदाया परसाथ बना देए अब देक्तर एपर के पसा बाचार